बच्चों आ जाओ नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या, बेस थ्योरम। जैसा कि मैंने पहले बोला है कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसको ना बिल्कुल ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये Bayes theorem. Bayes theorem start करने से पहले क्या है, थोड़ा एक बार हम लोग इसका ना समझ लेते हैं एक्चुअल है क्या। सपोज that कि यहाँ पे क्या बोला है, देयर आर टू बैग्स, एक है हमारे पास बैग वन और दूसरा bag two. Bag one, bag one contain two white and three red ball. Bag one में क्या हमारे पास दो white and three red balls हैं, और बैग टू में क्या हमारे पास four white and five red balls. ठीक है, one ball is drawn at random from one of the bags. हमें करना क्या है कि इन दो बैग में से एक बॉल निकालना है। ठीक है, तो सबसे पहले बात हमारे पास कितने बैग्स है, दो बैग्स है। तो अगर मैं बोलूं कि बैग को सिलेक्ट करने की प्रोबेबिलिटी क्या है, बॉल की नहीं बोल रहा हूं बात, मैं बोल रहा हूं कि बैग को सिलेक्ट करने की प्रोबेबिलिटी क्या है। तो दो बैग है, दो बैग में से एक बैग सिलेक्ट करना है, तो एक बैग को सिलेक्ट करने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी आउट ऑफ टू बैग्स, क्या होगी, वन अपॉन टू। ठीक है, can we find the probability of selecting any one, any of the bags which is one upon two. ये तो बिल्कुल इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और the probability of drawing a ball और a particular colour say white from a particular bag say B one. ये क्या बोला कि बैग को तो सिलेक्ट करने की प्रोबेबिलिटी वन अपॉन टू है, उसके बाद अगर हमने बैग सिलेक्ट कर लिया, ठीक है, मान लो कि हमने बोला कि बैग वन हमने सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे सुनो क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि बैग वन और बैग टू, इन दो बैग को सिलेक्ट करने की प्रोबेबिलिटी क्या है। तो बैग वन को भी सिलेक्ट करने की प्रोबेबिलिटी वन अपॉन टू है, बैग टू को भी सिलेक्ट करने की प्रोबेबिलिटी वन अपॉन टू है। ठीक है, दोनों की प्रोबेबिलिटी इक्वल इक्वल है, हाफ हाफ है। अब अगर मैंने बोला कि मैंने बैग वन सेलेक्ट कर लिया, तो जब अगर मैंने बैग वन सेलेक्ट कर लिया तो फिर मैं बैग वन में से वाइट बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी और रेड बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी ये भी बता सकता हूँ, because bag one में क्या है, दो वाइट बॉल है एंड थ्री रेड बॉल है। तो बैग वन में से दो वाइट बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, टू बाई फाइव, और रेड बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, सॉरी बैग वन में से वाइट, दो वाइट नहीं, बैग वन में से वाइट बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, आ, हाँ ठीक है, वाइट बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी टू बाई फाइव, और रेड बॉल्स निकलने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, थ्री बाई फाइव, और बैग टू में से वाइट बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, फोर बाई नाइन, और रेड बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, फाइव बाई नाइन। ठीक है, यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी तक मैंने बोला कि अगर मैंने बैग सेलेक्ट कर लिया तो किसी पर्टिकुलर बैग से कोई पर्टिकुलर कलर का बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी हम बता सकते हैं। अगर हमने बैग वन सेलेक्ट कर लिया तो हम बैग वन के अंदर से बता सकते हैं कि वाइट बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी और रेड बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी क्या है। अगर हमने बैग टू सेलेक्ट कर लिया तो भी हम बता सकते हैं कि बैग टू में से वाइट बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी और रेड बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी क्या है। अब मैंने तुमको इसका उल्टा पूछना है जो कि बेस थ्योरम में है। क्या है, सुनना ध्यान से, पहले एक बार पढ़ लेते हैं ये क्या बोल रहा है।
We can find the probability of selecting any bag, ठीक है, और the probability of drawing a ball of a particular colour. क्या होगा, प्रोबेबिलिटी हम निकाल सकते हैं बॉल को ड्रॉ करने का किसी पर्टिकुलर कलर का, से white from a particular bag से बी वन। किसी पर्टिकुलर बैग से किसी पर्टिकुलर कलर के बॉल को निकालने की हम प्रोबेबिलिटी बता सकते हैं, इसमें कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। In another word we can find the probability that the ball drawn is of particular colour if we are given that the bag from which the ball is drawn. इसका क्या मतलब हुआ कि अगर हमें ये दे दिया जाए कि हमें किस बैग से बॉल निकालना है तो हम बता सकते हैं कि अगर हमें ये बोल दिया जाए कि बैग वन से बॉल निकालना है तो हम बता सकते हैं कि बैग वन से व्हाइट बॉल निकलने की क्या प्रोबेबिलिटी होगी, बैग वन से रेड बॉल निकलने की क्या प्रोबेबिलिटी होगी। अगर हमें बता दिया जाए कि बैग टू से निकालना है तो बैग टू से व्हाइट और रेड बॉल निकलने की क्या प्रोबेबिलिटी हुई, हम बता सकते हैं। अभी तक, अभी तक जो हमें प्रोबेबिलिटी का नॉलेज है इसके बेस पे हम बता सकते हैं। बट उल्टा पूछा जाएगा, बट कैन वी फाइंड, यहां से देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो अभी मैं कर रहा हूं, but can we find the probability that, can we find the probability that the ball drawn is from a particular bag, say bag 2, if the color of the ball drawn is given. ये देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी पर ये जो एक लाइन दो लाइन है ना, इसी पर बेस थ्योरम टिका है। अब उल्टा मैं पूछ रहा हूं, अगर मैंने बोला कि मैंने किसी एक बैग से एक व्हाइट बॉल निकाला, ठीक है, व्हाइट बॉल निकला, व्हाइट बॉल की प्रोबेबिलिटी नहीं बताया, मैंने बोला कि मैंने किसी बैग वन और बैग टू में से एक व्हाइट बॉल निकाला, अब ये बताओ कि वो बैग वन से निकला होगा, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है। उल्टा मैं पूछ रहा हूं, अगर मैंने बैग सिलेक्ट कर लिया तब तो व्हाइट और रेड निकालने की प्रोबेबिलिटी तो हम एक लाइन में बता देंगे। अब इसका मैं उल्टा बोल रहा हूं, मैंने उल्टा बोला कि मैंने एक बॉल निकाला और वो बॉल मुझे व्हाइट मिला, मैंने किसी बैग वन और बैग टू में से किसी एक बैग से एक बॉल मैंने निकाला और वो बॉल मुझे व्हाइट मिला, अब ये बताओ कि वो बैग टू से निकला होगा, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है। ये बताओ कि वो बैग वन से निकला होगा, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है। मैंने जो बॉल निकाला ना उसका सिर्फ मुझे कलर पता है कि व्हाइट है, अब वो बैग वन से निकला होगा इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है, या वो बैग टू से निकला होगा इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है। या फिर मैंने ऐसे बोला कि मैंने दो बैग में से एक बॉल निकाला, ये मुझे नहीं पता है कि मैंने किस बैग से बॉल निकाला, मुझे इतना पता है कि मैंने एक बॉल निकाला वो रेड आ गया, अब वो रेड बॉल आ गया, बॉल का तो कलर मुझे पता चल गया, अब वो बैग टू से निकला होगा वो रेड बॉल, इसकी प्रोबेबिलिटी बताओ, या वो बैग वन से निकला होगा रेड बॉल, इसकी प्रोबेबिलिटी बताओ। उल्टा मैं पूछ रहा हूं, समझ रहे हो बात को। तो ये रिवर्स जो प्रोबेबिलिटी होता है इसी को हम क्या बोलते हैं, बेस थ्योरम।
यही बोल रहा है। Here we can find, here we can find the reverse probability of bag 2, ये reverse probability of bag 2 to be selected when an event occurred after it is known. मतलब क्या है कि हमें ये नहीं पता है कि हमने किस बैग से बॉल निकाला है, हमें क्या पता है कि बॉल का कलर क्या है। और अब हमें पता करना है, हमें पता करना है कि उस कलर का बॉल बैग 1 से निकला होगा या बैग 2 से निकला होगा, इसकी प्रोबेबिलिटी बताओ। अभी नहीं समझ में आ रहा है ना, तो अभी चलो नहीं समझ में आ रहा है तो रहने दो। अभी बेस थ्योरम को हम लोग इन डिटेल काफ़ी पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे तो उसको हम समझ लेंगे। सबसे पहले बेस थ्योरम और थ्योरम ऑफ टोटल प्रोबेबिलिटी को पढ़ने के लिए एक टर्म है हमारे पास, partition of sample space, sample space का पार्टीशन, ये समझना होगा। बात को सुनो, सैंपल स्पेस किसे बोलते हैं? किसी भी रैंडम एक्सपेरिमेंट के जो क्रॉसपॉन्डिंग हमारा क्या होता है, जो जितने भी एलिमेंट्री इवेंट्स होते हैं उसके सेट को सैंपल स्पेस बोलते हैं। अब यहाँ से यार ध्यान से सुनना, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। एक सेट हमारे पास है, इवेंट, एक सेट है ई वन, दूसरा सेट है ई टू, लास्ट में कितने सेट है ई एन, मतलब एन सेट्स दे रखे हैं, ठीक है, किसी सैंपल स्पेस एस के क्रॉसपॉन्डिंग, किसी सैंपल स्पेस एस के क्रॉसपॉन्डिंग एन इवेंट्स दे रखे हैं, E one, E two, E three, dot dot E N, N events दे रखे हैं। अब ये जो एन इवेंट्स है ना, ये सैंपल स्पेस के क्रॉसपॉन्डिंग, इस एन इवेंट्स में क्या स्पेशलिटी है वो बताया जा रहा है। पहली स्पेशलिटी क्या है कि तुम कोई भी दो इवेंट का इंटरसेक्शन ले लो, वो फाइव मिलेगा। अब इतना बोलना सफिशियंट है कि कोई भी तीन इवेंट्स का इंटरसेक्शन ले लो वो भी फाइव मिलेगा, किसी भी चार इवेंट्स का इंटरसेक्शन ले लो वो भी फाइव मिलेगा, या तुम इकट्ठे सारे इवेंट्स एन इवेंट्स का इंटरसेक्शन ले लो वो भी फाइव मिलेगा। बस इसी से हो जाएगा क्लियर। अगर मान लो कि मैं तीन सेट ले लूं, मैंने तीन सेट ले लिया, इवेंट ई वन ले लिया, ई टू ले लिया, ई, ई थ्री ले लिया, मैं चार ले लिया, चलो ई फोर ले लिया। अब मैंने बोला कि E I intersection E J, ये हमारा फाइव है, ठीक है, where I is equals to 1 2 3 4 कर दिया, इतना बोल दिया मैंने, ये लिख दिया, ये लिख दिया चार इवेंट्स के लिए। इतना बोलना काफी हो गया कि किसी भी दो इवेंट का इंटरसेक्शन फाइव है, किसी भी दो इवेंट का, E one, E two, E three, E four में से किसी भी दो इवेंट्स का इंटरसेक्शन फाइव है, किसी भी तीन इवेंट्स का भी इंटरसेक्शन फाइव है, और चारों इवेंट का, अ, इकट्ठे में इंटरसेक्शन भी फाइव है। क्यों? बिकॉज हम तीन इवेंट्स का इंटरसेक्शन कैसे बनाएंगे? मान लो कि हमने लिखा E one intersection E two intersection E three, तीन इवेंट्स का इंटरसेक्शन बनाएंगे तो उसमें से कोई भी दो इवेंट तो आ ही जाएगा, ई वन ई टू आ जाएगा या फिर ई टू ई थ्री आ जाएगा। तो हमें पता है कि किसी भी दो इवेंट का इंटरसेक्शन फाइव है तो इसको क्या लिखेंगे, फाइव इंटरसेक्शन ई थ्री लिखेंगे तो फाइव हो जाएगा।
या अगर हम E two intersection E three, ये फाई है, बिकॉज हमें पता है ना किसी भी दो सेट का इंटरसेक्शन फाई है, तो इसको हम ऐसे लिखेंगे E one intersection phi, ये अगेन फाई आ जाएगा। मेरी बात आ रही है समझ में? तो यहाँ पे क्या बोला गया कि ई आई इवेंट और ई जे इवेंट का इंटरसेक्शन फाई है, मतलब बोला कि कोई भी दो इवेंट उठा लो इस एन इवेंट्स में से, उसका इंटरसेक्शन फाई है। तो इतना बोलने से क्लियर हो गया कि कोई तीन इवेंट्स भी उठा लो एन इवेंट्स में से, उसका भी इंटरसेक्शन फाई होगा, कोई चार इवेंट उठा लो एन इवेंट्स में से, उसका भी इंटरसेक्शन फाई होगा, या तुम इकट्ठे सारे इवेंट्स ले लो, सबका इंटरसेक्शन फाई होगा। यहाँ तक आगे बात समझ में? इतना बोलना मोर देन इनफ है। सेकंड, ये तो हो गया हमारा, ये अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, सैंपल ऑफ पार्ट, ये जो हमारा सैंपल स्पेस है उसका पार्टीशन कर रहे हैं। तो उसमें पहली खूबी हमें ये मिल गई। पहला हमने बोला कि ऐसे हम लोग क्या करेंगे, पार्टीशन करेंगे, मतलब एन इवेंट्स लेंगे और एन इवेंट्स में से किसी भी दो इवेंट का इंटरसेक्शन फाई है। उसके बाद आते हैं सेकेंड पॉइंट में, जब सारे इवेंट्स को हम ऐड करेंगे ना, मतलब सॉरी यूनियन लेंगे, तो सैंपल स्पेस आ जाना चाहिए। ठीक है, एक बात हो गई, दूसरा हो गया। तीसरा क्या होना चाहिए कि किसी भी इवेंट की प्रोबेबिलिटी ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए। तो बोलने की जरूरत ही नहीं था थर्ड, वो तो ऑब्वियस सी बात है, प्रोबेबिलिटी क्या होगा, जीरो नहीं होना चाहिए। जीरो कब होगा, जब इसमें से कोई भी एक इवेंट फाई होगा। इसका मतलब कि सारे जो एन इवेंट्स है ना, वो नॉन नल इवेंट्स हैं। तभी तो बोल रहा है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रोबेबिलिटी किसी का तो निगेटिव नहीं होता है, तो निगेटिव तो बोलना ही नहीं है। यहाँ पे बोल रहा है कि कोई भी इवेंट उठा लो उसका प्रोबेबिलिटी पॉजिटिव है। इसका मतलब ये है कि जो एन इवेंट्स हमने लिया है उन सारे इवेंट्स का जो क्या बोलता हूँ प्रोबेबिलिटी है, सॉरी जो एन इवेंट्स हमने लिया है वो हर एक एन इवेंट्स एक नल इवेंट नहीं है, नल सेट नहीं है। ठीक है, तभी तो उसकी प्रोबेबिलिटी ग्रेटर देन जीरो आएगा। कोई भी एक इवेंट अगर नल हो गया तो उसकी प्रोबेबिलिटी तो जीरो आ जाएगी। ठीक है, ये समझ में आ गया तीन स्पेशलिटी। ठीक है, अब in other word the event E one E two से लेके ई एन तक represent a partition of the sample space S if they are pair wise disjoint, exhaustive and have non zero probability. अब मेरी बात को सुनो, ये भी लाइन इंपॉर्टेंट है, इसको समझो क्या बोल रहा है कि एन इवेंट्स है किसी सैंपल स्पेस के, हमने एन इवेंट्स ले लिए सैंपल स्पेस के क्रॉसपॉन्डिंग। अब मैं बोलूंगा कि ये एन इवेंट्स ने इस सैंपल स्पेस का पार्टीशन किया, कब? जब ये सारे जो एन इवेंट्स होंगे वो पेयर वाइज डिसजॉइंट होंगे। तो अगर पेयर वाइज डिसजॉइंट होंगे तो तीन तीन करके भी लोगे ना सेट को, वो भी डिसजॉइंट होगा, चार चार करके लोगे वो भी डिसजॉइंट। डिसजॉइंट का मतलब क्या होगा, उनके बीच का इंटरसेक्शन फाई होगा। अगर मैंने बोला event E one and E two event disjoint है, इसका मतलब E one event intersection E two event, ये क्या मिलेगा हमें, फाई होगा। तो इतना बोलना सफिशियंट है कि पेयर वाइज डिसजॉइंट है। तो अगर पेयर वाइज डिसजॉइंट होगा तो तीन तीन इवेंट लोगे वो भी डिसजॉइंट होगा, चार चार इवेंट लोगे वो भी डिसजॉइंट होगा, इकट्ठे सब ले लोगे वो भी डिसजॉइंट होगा। एग्जॉस्टिव का क्या मतलब होता है? एग्जॉस्टिव का मतलब ये होता है, ये होता है एग्जॉस्टिव का मतलब, सॉरी ये होता है एग्जॉस्टिव। एग्जॉस्टिव का मतलब क्या होगा कि अगर तुमने सारे इवेंट्स का यूनियन ले लिया तो वो सैंपल स्पेस आना चाहिए, ये मतलब होता है एग्जॉस्टिव का। ठीक है, ये जो लिखा है ना, ये एग्जॉस्टिव का ये मतलब होता है कि अगर हमने एन इवेंट्स लिया और बोला कि ये एन इवेंट्स एग्जॉस्टिव इवेंट्स है, इसका मतलब इन एन इवेंट्स का जब तुम यूनियन लोगे तो वो सैंपल स्पेस आ जाना चाहिए। और पेयर वाइज डिसजॉइंट का मतलब क्या होगा, ये, ये पेयर वाइज डिसजॉइंट है, ये जो ए लिखा है ना, ये हमारा पेयर वाइज डिसजॉइंट को बता रहा है। पेयर वाइज डिसजॉइंट बोलना सफिशिएंट है कि किसी भी दो इवेंट का इंटरसेक्शन फाई है तो किसी भी तीन इवेंट का इंटरसेक्शन फाई होगा, इकट्ठे सबका ले लोगे वो भी फाई होगा। ठीक है, और ये क्या बोला, नॉन जीरो प्रोबेबिलिटीज, ये यहाँ ये बोल रहा है नॉन जीरो प्रोबेबिलिटी। ठीक है, as an example we see that any non empty event, non empty, empty नहीं, non empty event E and its complement E complement form a partition of sample spaces. अब यहाँ पे एक मजेदार सी बात क्या बोल दिया कि अगर मैंने इवेंट ई ले लिया, मान लो कि एक एस लिया हमने, क्या एस ले लिया, सॉरी एस हमने ले लिया सैंपल स्पेस, एस हमने क्या लिया, इसको हमने ले लिया सैंपल स्पेस। ठीक है, एस ले लिया हमने सैंपल स्पेस, एक इवेंट ई ले लिया, ई वन इवेंट ले लिया, तो event E one and event E two, sorry event E one complement form क्या होगा, ये क्या फॉर्म करेगा, partition of sample space, partition of sample space. समझ में आ रही है बात? मैंने क्या बोला कि एक सैंपल स्पेस लिया, एक इवेंट ई वन ले लिया, तो इवेंट ई वन और इवेंट ई वन कंप्लीमेंट ये सैंपल स्पेस का पार्टीशन करेगा। क्यों? बिकॉज इस इवेंट ई वन में और ई वन कंप्लीमेंट में ये तीनों खूबी है, ए वाली भी खूबी है, बी वाली भी खूबी है और सी वाली भी खूबी है। कंडीशन क्या होना चाहिए कि जो इवेंट ई वन है इसकी प्रोबेबिलिटी जीरो नहीं होनी चाहिए, बस ये कंडीशन होना चाहिए। कैसे? सबसे पहली बात क्या, सबसे पहली बात हो गया हमारे पास ई वन इवेंट और ई वन का कंप्लीमेंट, ये फाई होगा।
दो ही इवेंट है तो दोनों का क्या हो गया, फाइव, जो वो फर्स्ट में बोल रहा है। दूसरा में क्या होगा, हमें पता है ऑलरेडी कि कोई भी दुनिया का इवेंट ले ले, उसका अगर यूनियन उसके कम्प्लीमेंट के साथ ले लेंगे तो वो सैंपल स्पेस आ जाएगा। तो ये भी हो गया, सॉरी ये वाला भी बी पार्ट भी हो गया। सी पार्ट में क्या है हमारे पास कि इवेंट ई वन की प्रोबेबिलिटी, ठीक है, इसकी प्रोबेबिलिटी ये भी पॉजिटिव है, अगर ये पॉजिटिव है यहाँ पे दे रखा है, तो ये क्या करेगा कि probability of event E one complement जो कि होता है one minus probability of E one, ये भी क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो होगा। ठीक है, तो कोई भी इवेंट हमने ई ले लिया तो ई इवेंट और उसका जो कंप्लीमेंट इवेंट होगा वो क्या करेगा, सैंपल स्पेस का पार्टीशन कर देगा। सैंपल स्पेस का पार्टीशन करने का मतलब कि ये भी खूबी होनी चाहिए, ये भी खूबी होनी चाहिए, ये भी खूबी होनी चाहिए। ठीक है, यही बात बोल रहा है। From the Venn diagram in figure 13, ये कहाँ गया, ये फिगर 13.3 ऊपर दे रखा है क्या, एक मिनट, नहीं दे रखा है तो मैं ड्रॉ कर दूंगा। 13.4 है ना, ये क्या बोल रहा है ये, from the Venn diagram figure 13.3, figure 13.3 one can easily observe that E and F are any two events. 13.3 है कहाँ पहले ये तो देखो किधर गया भाई 13.3, ये तो क्वेश्चन आने लगा। ये हमारा 13.4, इसी को तो नहीं बोल रहा ये, नहीं यही है, इसी को बोल रहा है ये। क्या बोल रहा है कि from the Venn diagram 13.3 we can easily observe that हमारा event E and F are any two events associated with a sample space S, किसी सैंपल स्पेस S से, then the set E intersection F complement, E intersection F, E complement intersection F and E complement intersection F complement is a partition of the sample space. अच्छा ये है, ऊपर है 13.3, यहाँ पे है, ये वाला है, देख लो। अब तुम मेरी बात को सुनो, ये क्या बोल रहा है कि ये इसमें बताओ सैंपल स्पेस को तुम क्या लिख सकते हो, सैंपल स्पेस को लिख सकते हो ई माइनस एफ, ये सेट ले लिया ई माइनस एफ, फिर यूनियन क्या लिख सकते हो E intersection F, E intersection F, फिर यूनियन क्या लिख सकते हो एफ माइनस ई, फिर यूनियन क्या लिख सकते हो, ये भी ऐड करना होगा ना, क्या लिख सकते हो, E complement union F complement. समझ में आ रही है बात? ये क्या है, ये सेट, ये सेट, ये जो चार सेट है ये सैंपल स्पेस का पार्टीशन कर देगा। क्यों? बिकॉज यहाँ पे वेन डायग्राम से साफ साफ दिख रहा है कि ये चारों सेट जो है ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव बोलने का मतलब कि कोई भी दो उठा लो उसका इंटरसेक्शन फाइव है, कोई भी तीन उठा लो उसका इंटरसेक्शन फाइव है, चारों इकट्ठे उठा लो इंटरसेक्शन फाइव है। पहली बात। दूसरी बात क्या है कि इन सब का जो यूनियन होगा वो सैंपल स्पेस के इक्वल होगा, बिकॉज ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। तो जब यूनियन लेंगे तो प्लस प्लस करेंगे। देख लो इसको, इस सेट को, ये ब्लू वाले रीजन को, ये वाइट वाले रीजन को, फिर ये ब्लू वाले रीजन को और येलो वाले रीजन को, अगर तुम सबको ऐड कर दोगे तो पूरा सैंपल स्पेस आ जाएगा। ठीक है, फिर इसकी भी प्रोबेबिलिटी नॉन जीरो है, इसकी भी नॉन जीरो, इसकी भी नॉन जीरो, इसकी भी नॉन जीरो। क्यों? बिकॉज इस एग्जिस्ट कर रहा है ना सेट, ये सेट, ये सेट वेन डायग्राम में एग्जिस्ट कर रहा है, तो एग्जिस्ट कर रहा है इसका मतलब कुछ ना कुछ प्रोबेबिलिटी है। फाई तो वेन डायग्राम में दिखेगा ही नहीं, इसका मतलब इसकी भी प्रोबेबिलिटी नॉन जीरो, सबकी प्रोबेबिलिटी नॉन जीरो। ठीक है, प्लस सबका हमने यूनियन ले लिया तो सैंपल स्पेस आ गया, प्लस ये चारों जो हमारा म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी है, तो ये चारों इवेंट क्या कर रहा है, इस सैंपल स्पेस का पार्टीशन कर रहा है। इसको तुम एक और समझ अच्छे से देखना चाहते हो तो ऐसे देख लो। मान लो कि हमने ये बनाया, ऐसे करके एक रेक्टेंगल बनाया, एक सेट ए बनाया, एक सेट हमने बी बनाया। ठीक है, एक बड़ा छोटा बन गया, कोई बात नहीं, थोड़ा बराबर कर लेते हैं। ठीक है, ये बना लिया। इसको हमने सेट ए बोल दिया, इसको हमने सेट बी बोल दिया, इसको हमने सैंपल स्पेस बोल दिया। तो ये क्या होगा, ए माइनस बी, ये क्या होगा, बी माइनस ए, ये क्या होगा, ये जो बाहर वाला ए और बी को छोड़ के A complement intersection B complement, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं A intersection B. A minus B क्या होता है, ए माइनस बी सेट क्या होता है, इसको हम ऐसे लिखते हैं ना, A intersection B complement and B minus A क्या होता है, ये होता है बी इंटरसेक्शन ए कम्प्लीमेंट, ऐसे होता है। ठीक है, अब तुम ये बताओ A minus B, A intersection B, B minus A और इन सेट को ऐड कर दोगे तो पूरा सैंपल स्पेस नहीं आ जाएगा। तो A minus B, B minus A, A intersection B और ये A complement intersection B complement, ये हमारा कौन सा सेट है, ये चारों सेट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी है, एग्जॉस्टिव भी है और नॉन जीरो प्रोबेबिलिटी भी है। तो ये जो हमारा चार सेट है, मैं इसको बोल सकता हूँ कि ये सैंपल स्पेस को इसने क्या कर दिया, पार्टीशन कर दिया। ठीक है, ये बात हो गई, यहाँ तक तो क्लियर है।
अब आ जाओ देखो थोड़ा तुम इंपॉर्टेंट क्या है कि थ्योरम ऑफ यह बोला है it is may be mentioned at the partition of the sample space is not unique. Obvious सी बात है, तो कॉमन सेंस है, जो सैंपल स्पेस का जो पार्टीशन होगा वो यूनिक नहीं होगा। यूनिक नहीं होने का मतलब कि हम तो कई सारे सेट ले सकते हैं ना जिसमें ये सारी खूबी हो, ये ए बी सी वाली खूबी हो, ये ए बी सी वाली जो ये तीन जो खूबी है, ये ए बी सी वाली, ये तो कई सारे सेट ले सकते हैं। इवन इस टाइप के हम इन्फिनाइट सेट्स बना सकते हैं जिसमें ए भी हो, बी भी हो और सी भी हो, ठीक है। तो सैंपल स्पेस का जो पार्टीशन होता है वो यूनिक नहीं होता है, ये बोला जा रहा है। नेक्स्ट video में हम लोग करेंगे थ्योरम ऑफ टोटल PROBABILITY, बहुत ईजी है, समझेंगे ध्यान से। ओके।